अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ सभी खैरियत से होंगे। आप सभी ने नागपुर के सावजी ग्रेवीज़ के बारे में तो बहुत सुना होगा और शायद आप में से कुछ ने इसे टेस्ट भी किया होगा, लेकिन क्या आपको ये पता है कि नागपुर में अगर सबसे ज़्यादा कहीं का फेमस है सावजी तो वो है उमरेड का, जो कि नागपुर की ही एक तहसील है। यहाँ आज भी पुराने बुज़ुर्गों के तरीके से ऑथेंटिक तरीके से सावजी बनाया जाता है। बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से ये लोग बनाते हैं। मैंने खुद ऑथेंटिक टिपिकल सावजी लोगों से ये रेसिपी सीखी है, जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ।
तो चलिए बनाते हैं desi Chicken saoji स्टाइल में। saoji Chicken बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है 1 हैंडफुल हरा धनिया, इसमें कुछ डंठल भी शामिल कर लीजिएगा, 1 चम्मच भर के ज़ीरा। उसके बाद हमने यहाँ पर लहसुन लिया है, यह है 50 ग्राम, यानी कि 3 मीडियम साइज़ की डलियाँ। और अदरक भी लहसुन के बराबर ही ले लेनी है हमें। अदरक यहाँ पर जितना लहसुन दिखेगा उतनी ही दिखेगी। अदरक भी 50 ग्राम है। इन चीज़ों को मिलाकर हमें एक मिक्सिंग जार में ट्रांसफ़र करना है और paste बना लेना है इसका। ये देखिए हमारा ग्रीन वाला अदरक लहसुन हरा धनिए का paste बनके तैयार है। अब हमें यहाँ पर एक पाउडर बनाना है मसाले का, जो मेरे पास पहले से अवेलेबल है। इसे kalmi veltcha powder बोलते हैं। यहाँ पर उसके लिए हमें कलमी लेनी है 10 ग्राम, 10 ग्राम बड़ी इलायची लेनी है और 5 ग्राम शाह ज़ीरा लेना है। ये मसालों को हमें पाउडर बना लेना है और इसकी सिर्फ आधा चम्मच क्वांटिटी जाती है 1 किलो चिकन में, उससे ज़्यादा नहीं डाला जाता है। इसे देखकर घबराइएगा नहीं, लेकिन एक बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा, कलमी अगर 10 ग्राम ली है तो शाह ज़ीरा 5 रहेगा, ये बात याद रखिएगा, मतलब जस्ट हाफ। अब एक पैन को गर्म करेंगे, उसमें थोड़ा सा Oil लेंगे और शेंग दाना ले लिया है हमने, इसे मूंगफली कहते हैं, 1 चम्मच भर के ले ली है और उसे हल्का सा रोस्ट करके फिर हम उसमें 1 चम्मच भर के ग्रेटेड या फिर कटा हुआ नारियल ऐड करेंगे। इन्हें हमें मिलाते हुए भूनना है। उसके बाद हम इसमें 1 चम्मच से थोड़ा कम यानी कि 3/4 चम्मच खसखस ले लेंगे और इन तीनों चीज़ों को हमें थोड़ा सा रोस्ट करना है। अब ये रोस्ट हो चुके हैं, इन्हें हम निकाल लेते हैं किसी प्लेट पर।
अब उसी पैन में थोड़ा सा Oil ले लेना है और 2 बड़े साइज़ के प्याज को कट करके ऐड कर देना है।
गोल्डन कलर आने तक फ्राई करना है, ये देखिए इस तरह से। उसके बाद इसे भी हम निकाल लेंगे और जो हमने नारियल और खसखस और मूंगफली को हमने भूना था उसके साथ ही इसे हम मिलाकर पीस लेंगे।
आपने देखा होगा कुछ रेसिपीज़ में वो लोग नारियल को जलाकर डालते हैं इस सालन में, लेकिन हमने यहाँ पर नारियल को नॉर्मल रोस्ट किया है, लाइट ब्राउन होने तक भूना है। इस रेसिपी में हमें वो स्टेप नहीं करनी है।
अब एक गंज को गर्म करेंगे और उसमें डालेंगे मूंगफली का तेल 4 से 5 टेबल स्पून। जी हाँ, सावजी खाना जो होता है वो मूंगफली के तेल में बनाया जाता है। फिर उससे गर्म करने के बाद हम उसमें कुछ कटे हुए हरे धनिए के पत्ते ऐड कर देंगे। उसके बाद जो ग्रीन वाला मसाला हमने पीसा था वो मसाला ऐड करेंगे, लेकिन ज़रा सा मसाला बचा के रख लेंगे, आधा टीस्पून के लगभग। वो आगे काम आएगा, मैं आपको बताऊंगी। इस मसाले को हमें लाइट ब्राउन होने तक भूनना है। ये देखिए भुन चुका है, इतना इसे हमें भूनना है। उसके बाद हमें इसमें डालना है ये आधा चम्मच कलमी वेलसा का पाउडर जो हमने बनाया था, आधा चम्मच हल्दी पाउडर,
3 चम्मच भर के रेड चिली पाउडर और 2 चम्मच धनिया पाउडर।
इन चीज़ों को ऐड कर दें। आप अपने हिसाब से मिर्च की क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, मिर्ची काफ़ी ज़्यादा भी डाली जाती है इसमें, मैंने मीडियम ली है क्वांटिटी। और फिर हल्का सा पानी डालने के बाद इस मसाले को भूननी है, बहुत ज़्यादा पानी अभी नहीं डालना है। ये मैंने desi chicken लिया है, ये कटने के बाद 900 ग्राम हुआ होगा, एक छोटी मुर्गी ली थी। ये देखिए, अब इस मसाले में इसे हम ऐड कर देंगे। उसके बाद अच्छे से मिलाते हुए थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। मैंने यहाँ पे स्किन हटवा कर ली है, आप चाहें तो स्किन के साथ भी ले सकते हैं इसे। हल्का सा रोस्ट करने के बाद इसमें हम वो जो प्याज वाला paste हमने बनाकर रखा था, नारियल मूंगफली वगैरह थी जिसमें, वो paste इसके अंदर हम ऐड कर देंगे और अच्छे से मिलाते हुए इस मसाले को अभी बिना पानी डाले थोड़ा सा भूनेंगे। 3 से 4 मिनट तक बिना पानी डाले भूनने के बाद फिर हम इसे वही जार को धोकर पानी निकाल लेंगे और वो पानी इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद इसे मिलाते हुए थोड़ा सा भुनने देंगे। भूनते भूनते आप देखेंगे कि अभी इसका कलर बिल्कुल फेंट है, लेकिन थोड़ी देर बाद जो मिर्च हमने डाली है वो अपना रंग छोड़ने लगेगी और इसमें कलर आ जाएगा।
अब इसमें सॉल्ट ऐड कर दीजिए अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैंने यहाँ पे टोटल 1.5 टीस्पून लिया है। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा ताकि आपको एक एक स्टेप अच्छी तरह से क्लियर हो। अब इसमें मैं इस सालन की जान ऐड कर रही हूँ, जो है ये काला मसाला, जो कि सावजी लोगों के घर में, इवन हमारे भी घर में हमेशा अवेलेबल रहता है। इसकी अभी हमने आधा चम्मच क्वांटिटी ली है, बाकी आगे भी डालना है। और
इस मसाले की रेसिपी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। अगर आपको इसकी डिटेल ऑथेंटिक रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
आपको मैं एक बात और बता दूं, सेम प्रोसीजर से आप मटन में भी बना सकते हैं, बॉयलर चिकन में भी बना सकते हैं। बस ये है जो टाइम लगता है गोश्त को गलने के लिए वो सब में डिफरेंट होगा, बाकी रेसिपी सेम ही होगी।
मसाले और चिकन को 15 मिनट हमने टोटल भूना है। अब यहाँ पर देख लीजिए, इस तरह से थाली ले लीजिए जो गहरी हो, कोई भी प्लेट गहरी प्लेट होना चाहिए, और उसे जिस गंज में हम बना रहे हैं उस पर ढक दीजिए। फिर उस थाली के ऊपर में पानी ऐड कर दीजिए और ये पानी भी गर्म होते रहेगा, नीचे हमारा चिकन भी पकता रहेगा। चिकन को नीचे से भी हीट मिल रही है और ऊपर से भी मिल रही है। ये देखिए, ये कितनी ज़बरदस्त टेक्निक है कुकिंग की। जब सालन में पानी सूखने लगेगा और पानी ऐड करने की ज़रूरत पड़ेगी तो यही जो प्लेट पे गर्म पानी है वो हम थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे और चिकन को गलने देंगे। जब प्लेट पे पानी कम होने लगे तो प्लेट पे भी पानी बढ़ाते जाएंगे, वो गर्म होते रहेगा और नीचे हमारा चिकन भी पकता रहेगा। बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से ये चिकन बन के तैयार होता है और यही प्रोसीजर चलती रहेगी जब तक चिकन पूरी तरह से गल ना जाए।
अगर आप प्रेशर कुक करना चाहते हैं तो इस स्टेज में आप इसे प्रेशर कुक कर सकते हैं। मैंने आपको पूरे ऑथेंटिक तरीके से बनाकर दिखाया है, जैसा वो लोग बनाते हैं गंज में ही, वैसे ही मैं बना रही हूँ। चिकन को मैं गंज में ही उबालूँगी। आप प्रेशर कुक कर सकते हैं, अपना टाइम आप चाहें तो बचा सकते हैं।
चिकन ने यहाँ पर टोटल 1.5 our का टाइम लिया है अच्छी तरह से गलने के लिए। पूरे 1.5 घंटे लगे हैं इसे अच्छे से पकाने के लिए। ये देखिए, आप यहाँ इस स्टेज पे ग्रेवी की कंसिस्टेंसी भी चेक कर लीजिए और चिकन गला है या नहीं ये भी हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए, बढ़िया से हमारा चिकन गल चुका है। ये ग्रेवी बेसिकली पतली ही रखी जाती है, आप चाहें तो अपने हिसाब से रख सकते हैं। अब हमें इसमें आधा चम्मच और काला मसाला ऐड करना है। यहाँ पर टोटल मैंने 1 टीस्पून भर के काला मसाला यूज़ किया है। उसके बाद हमें इसमें ढेर सारा हरा धनिया कट करके ऐड कर देना है। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये बेसिक ग्रेवी बनके तैयार है। जब हम किसी साउजी रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हैं तो वहाँ इसे अलग ही तरीके से सर्व किया जाता है, जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। घरों में तो ये इसी तरह से खाई जाती है, लेकिन रेस्टोरेंट्स में कुछ अलग अंदाज़ होता है इसको सर्व करने का। उसके लिए एक बर्तन लेना है, उसमें थोड़ा सा तेल डालना है, 2 टेबल स्पून के लगभग। उस तेल को हमें गर्म करना है अच्छी तरह से। फिर उसमें बारीक कटे हुए लहसुन डालना है, 10 से 15 कलियाँ, और लहसुन डाल के थोड़ा सा चटकने देना है। फिर छोटी सी प्याज को एकदम बारीक कट करके ऐड करना है और ये दोनों चीज़ों को हल्का सा मिलाते हुए भूनने के बाद जो हमने थोड़ा सा ग्रीन वाला अदरक लहसुन का पेस्ट बचा के रखा था वो पेस्ट भी इसमें ऐड कर देना है। इन चीज़ों को हमें ब्राउन होने तक भूनना है, लाइट ब्राउन होने तक। और जब ये अच्छे से भुन जाएंगी तब मैं आपको बताती हूँ इसमें क्या जाएगा। इसमें 1 चम्मच चने की दाल और 3 चम्मच चावल का हमें पाउडर बना लेना है भून कर, और उस पाउडर का सिर्फ 1 चम्मच इसमें जाएगा। साउजी रेस्टोरेंट्स में ये लोग बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में 3:1 के रेशियो में इसे पिसा कर रख लेते हैं।
अब इस पाउडर को 1 चम्मच भर के हम इसमें ऐड कर देते हैं। ये पूरी ग्रेवी के लिए है। अगर थोड़ा सा पोर्शन आपको तड़का देना है तो आप थोड़ा ही लें पाउडर। और थोड़ा सा भुन जाने के बाद जो ग्रेवी हमने बना के रखी है बेसिक ग्रेवी, वो ग्रेवी हमें इसमें ऐड कर देनी है। और ये लग गया हमारे ग्रेवी को सावजी तड़का। ये लहसुन का तड़के के साथ जब आप खाएंगे ना तो आपको समझ में आएगा कि वाह, एक एक निवाले में ऐसा स्वाद, ऐसा टेस्ट है कि खाते ही रह जाएंगे। बहुत ही ज़बरदस्त लगता है ये, बहुत दीवाने हैं लोग इस खाने के। ये देखिए, ये अच्छी तरह से बढ़िया से हमने इसे तड़का लगा दिया है और फिर हम इसे तेज़ आंच में थोड़ा सा और धीमी आंच में 5 मिनट तक पकाएंगे। उसके बाद गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर लेंगे। लास्ट में इसमें फिर और थोड़ा धनिया ऐड कर देंगे। उसके बाद हमारा saoji Chicken बनके तैयार है।
ये बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है, इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो एंजॉय कीजिए सावजी स्टाइल में बना हुआ desi Chicken तवा रोटी और ज़ीरा राइस के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।